सड़क अब पहुँची हो तुम गाँव, जब पूरा गाँव शहर जा चुका है। सड़क मुस्कराई, सचमुच कितने भूले हो भाई। पत्थर, लकड़ी और खड़िया तो बची है ना अभी। पिछले दिनों मैंने महेश पुनेठा की ये कविता पढ़ी। महेश जी की मैंने पहले भी अन्य कविताएँ पढ़ी हैं, अच्छा लिखते हैं। गाँव में सड़क कविता हो सकता है आपने भी पढ़ी हो। कविता अच्छी लगी, एकाधिक बार नज़रों से गुजरी, छोटी भी है इसलिए स्मृतियों में संचित हो गई। गत जून माह में ग्रीष्मावकाश में गाँव गया था। आज़ादी के पिचहत्तर वर्ष पूरे होने पर जब पूरा देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है तो हमारे गाँव में सड़क आने की खुशियाँ फैली हुई है। तैरते सपने और जागृत आशाएँ। साथ में इस कविता के पूर्वार्ध के भी दर्शन हुए। सड़क अब पहुँची हो तुम गाँव जब पूरा गाँव शहर जा चुका है। और इसी अवधि में एक दिन राष्ट्रीय राजमार्ग की खूबसूरत चौड़ी सड़कों से गुजर रहा था तो मुझे ट्रकों की लंबी कतार दिखी और दिखे उनमें भरे पत्थर। तो बस कविता का उत्तरार्ध भी मेरे सामने था। सड़क मुस्कुराई, सचमुच कितने भोले हो भाई, पत्थर, लकड़ी और खड़िया बची है ना अभी। यह मात्र एक संयोग था, पर किसी पढ़ी हुई कविता का चाक्षुष दिखना एक अलग एहसास तो कराता ही है। कविता को पढ़ना सुनना अलग बात है और कविता को देखना थोड़ा अलग अनुभूति पैदा करता है। बहुत सारी कविताएँ हमें आसपास दिखती हैं। कविताओं का दिखना ऐसी अनुभूति है जो किसी पढ़ी हुई कविता को से थोड़ा अलग होती है। मैंने कुछ फ़ोटो वगैरह ली और फेसबुक पे डाली। मित्रों ने इस कविता को फेसबुक पर कई नज़रिए से देखा। हम भी कविताओं को कई तरह से देखते दिखाते हैं, पढ़ते पढ़ाते टिप्पणी समीक्षा करते हैं कविताओं की। किसी कविता पर बात करना, समझना, टिप्पणी करने का आज के दौर का एक तरीका ये भी हो सकता है कि जब हम कविताओं के बीच से गुजर रहे हों, पढ़ी हुई किसी कविता को अपनी आँखों से देख रहे हों, कैमरे से देख रहे हों और देखा हुआ कह रहे हों, अर्थात कविता को देखने के बाद उस पर कुछ कहना। सड़कों का कोई विकल्प नहीं हो सकता, ये सच है। सड़क बहुत ही महत्वपूर्ण है आज के समय में भी और पहले भी।
इसकी महत्ता इस कविता के पूर्वार्ध में बहुत अच्छे तरीके से आई है। अब पहुंची हो तुम गांव जब पूरा गांव शहर जा चुका है। ये पंक्तियां कहीं ना कहीं सड़क की महत्ता को स्थापित करती है, उसकी ज़रूरत को बताती है। ये इस सड़क की महत्ता और इसके न होने के दुष्प्रभाव भी हैं इस इन पंक्तियों में। इस कविता का फलक बहुत व्यापक है। इसमें सिर्फ गांव नहीं, पहाड़ भी है। सिर्फ सड़कें ही नहीं, विकास के दूसरे आयाम भी हैं। ये कवि, ये पंक्तियाँ विकास की धीमी गति पर तंज भी है और चेतावनी भी। पर इसे हम न्याय में देरी है कि तर्ज पर सड़क का देर से पहुंचना, न पहुंचना जैसा कुछ कहकर किनारे भी नहीं कर सकते हैं। इस देरी का, सड़क के न पहुंचने का हम सामान्यीकरण या संक्षिप्तीकरण नहीं कर सकते। यह देर बहुत घातक भी है। इस देरी में स्वार्थ और लिप्सा के दर्शन भी होने लगते हैं। यह देरी पहाड़ों के प्राकृतिक संसाधनों पर गड़ी नज़रों के लिए लाभकारी होने लगती है। इसे हम ऊर्जा कंपनियों के द्वारा बेतरतीब काटे जा रहे पहाड़ों और कंपनियों द्वारा अपनी सुविधा के लिए बनाई जा रही बेहिसाब सड़कों में भी देख सकते हैं। गांव शहर जा चुका है, पहाड़ मैदानों में आ गए हैं। अब कौन है रोकने वाला? पहाड़ के संसाधनों पर गड़ी लालची नज़रों को कौन पहचानेगा? पहचान भी लें तो क्या कर लेंगे? कौन करेगा विरोध? बेजा निर्माण से जिन्हें खतरा है वे तो अब है नहीं। किसके सर में गिरेंगे ये पत्थर? लोग चले गए, शहरों में बस गए। जगदम्बा चमोला की गढ़वाली कविता से शब्द उधार ले लें तो जो छा यख सब उंद जाया छन, यख सूख्या मुंगरोट रया छन, यूमा भी कुछ उंद चलिया, कुछ अब जानो तैयार होया छन। अर्थात जो यहाँ थे सब नीचे मैदानों शहरों में चले गए। यहाँ सूखे मकई के डंठल रह गए हैं। इन डंठलों में भी कुछ नीचे चले गए और कुछ अब जाने को तैयार हो रखे हैं। तो ऐसी स्थिति में सड़कों से किसे लाभ होगा, समझा जा सकता है। बहरहाल कविता में सड़कों के साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। कविता में सड़कों को अधिकाधिक कारगर, प्रभावी, लोकोपयोगी, जनोपयोगी, ग्रामोपयोगी और सुरक्षित बनाने की चिंता दिखती है। कविता सड़कों के साइड इफ़ेक्ट को ट्रेस करते हुए चेतावनी भी पैदा करती है। इसमें सड़कों की छोटी छोटी चिंताओं की ओर ध्यानाकर्षण है। सड़कों के आने के साथ साथ ग्रामीणों में इस प्रकार की चेतना का जागरण भी जरूरी है, यह बताती है ये कविता।
ऐसा भी नहीं कि सड़क के साइड इफ़ेक्ट को हम आप या गाँव के लोग नहीं जानते। पर्यावरणविद इन बातों को वर्षों से कह रहे हैं। विकास के कई इको फ्रेंडली मॉडल तैयार हैं। पर्यावरण और विकास का यह एक बड़ा और बहुचर्चित विषय है। आज जन जन की चेतना में यह बात है। सोशल और इलेक्ट्रिक मीडिया के इस दौर ने हिमालय की संवेदनशीलता, विकास और पर्यावरण के मसले जब तब खूब उठते रहते हैं, यह आज के दौर की सामान्य सी सच्चाई बन गई है। यही बड़ा विषय और सामान्य सी बात इस कविता में कविता के रूप में है। सामान्य संवाद में कही गई इस कविता का सहज सरल अंदाजे बयां इसकी खूबसूरती है। प्रथम चार पंक्तियाँ बिना किसी लाग लपेट के एक सामान्य सच को काव्यगत सौंदर्य के साथ कहती है। यह अचानक पाठक को चमत्कृत करती है और दूसरी चार पंक्तियों में हल्का सा मजाक, बिल्कुल पहाड़ी किस्म का, जिसे ठटा कहा जाता है। इस मजाक में व्यंग्य की चुभन, सच का कड़वेपन के साथ चेतावनी भी है। कविता में अविधा और व्यंजना दोनों हैं। गाँव की पक्षधरता, विकास के आज के दौर की पहाड़ की विडंबना, पहाड़ के हिस्से की तकलीफें, आठ पंक्तियों की इस कविता में कविता के सौंदर्य के साथ आई है। चिंता, पीड़ा और दुख दर्द की अभिव्यक्ति कविताओं की सामान्य प्रवृत्ति है। कविताओं के नाम पर ऐसा बहुत सारा लिखा जा रहा है, तकलीफों और चिंताओं की भरमार है, जिसे हम रुदाली और प्रलाप ही कह सकते हैं। पहाड़ के दुख दर्द और विडंबना के नाम पर ढेरों आँसू, बयान, गीत। सोशल मीडिया के इस दौर की बात करें तो पोस्ट ट्वीट की बहुत आयत है। ऐसा हम भी करते हैं और करना भी चाहिए, मैं इसे गलत नहीं मानता। इस तकनीकी दौर ने ऐसा करने के लिए हमें बहुत तेरे माध्यम दे दिए हैं। हमारे पास विकल्प भी हैं, हम पढ़ें चाहे ना पढ़ें। हम कागज़ बर्बाद करने और पेड़ों के कटने का हवाला भी नहीं दे सकते। यह दौर सर्वाधिक अभिव्यक्ति के मंचों और सुविधाओं का दौर है। हम बहुत सारे लोगों के विचारों और भावनाओं को बिना उनसे मिले जान लेते हैं। इस माध्यम के दुरुपयोग के अपने खतरे भी हैं, लेकिन अगर दुरुपयोग नहीं किया जा रहा है तो संवाद, विचाराभिव्यक्ति जैसे भी की जा रही हो, होनी चाहिए। चिंताओं की अभिव्यक्ति का अधिकार काव्यगत सौंदर्य के साथ ही नहीं मिलता है। यह अधिकार सिर्फ पत्रकारों, साहित्यकारों और कवियों को ही नहीं, अकवियों और आम जन को भी है। हर एक की अपनी तकलीफें हैं, अपने जीवानुभव हैं। अनगढ़ अभिव्यक्तियों से कई बार हम चेतना भी प्राप्त करते हैं, अपनी समझ बनाते हैं। इन सब के बीच अचानक कभी ऐसा कुछ पढ़ने को मिलता है जिस पर हम अटक जाते हैं, जो बार बार हमारे सामने दिखने लगता है। ऐसा मैं भी सोच रहा था, वही जिसे हम रोज़ देख रहे हैं, बिल्कुल वही, अपना ही मध्य, अपना ही आसपास, लेकिन कुछ अलग सा, अलग अंदाज में, कुछ विशिष्ट जैसा।
ऐसी ही लगी मुझे गाँव में सड़क कविता। महेश पुनेठा को इस कविता के लिए बहुत बहुत बधाई।